हरियाणा को नशा मुक्त करने के लिए सरकार जागरूकता का पाठ पढ़ाने की बजाय इसके खिलाफ सख्त कानून बनाए, kalka में कहा विधायक प्रदीप चौधरी ने। हरियाणा में भी अब नशा तेजी से अपने पैर पसारने लगा है, जिसका मुख्य कारण इसके प्रति कोई सख्ताई न होना है। ये बात kalka विधायक प्रदीप चौधरी ने kalka में कही। उन्होंने कहा कि अगर हमें नशे की बात kalka हलके में करें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि क्षेत्र में बहुत से युवा आए दिन नशे की लत के शिकार हो रहे हैं और पिछले कई वर्षों में नशों का कारोबार तेज़ी से बढ़ रहा है। हरियाणा को नशा मुक्त जागरूकता का पाठ पढ़ाना नहीं, बल्कि इसके खिलाफ सख्त कानून बनाकर प्रदेश को नशा मुक्त बनाने का काम हरियाणा सरकार करे। उन्होंने कहा कि इसके खिलाफ समय समय पर काम करते रहें, चाहे इसके लिए विधानसभा में आवाज़ उठाने की बात हो या फिर kalka थाने में लोगों के साथ जाकर इसके खिलाफ सख्ताई से कार्रवाई करने की बात हो। हर साल नशा मुक्त दिवस पर कार्यक्रम करने की जगह इसके खिलाफ सख्त से सख्त कानून बनाना होगा ताकि लोगों को आने वाली पीढ़ियों से बचाया जा सके। kalka से कांग्रेस विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि बेरोजगारी भी बढ़ा रही है युवाओं में नशे का कारोबार। उन्होंने कहा कि युवा पीढ़ी को अपने भविष्य को बनाने के लिए शिक्षा के बाद हरियाणा को रोजगार की जरूरत होती है, परंतु हमारे क्षेत्र में पहले एसीसी सीमेंट फैक्ट्री बंद करके सरकार ने लोगों का रोजगार छीना। अब 2016 में एचएमटी ट्रैक्टर फैक्ट्री का प्लांट बंद कर रोजगार छीन लिया। इसके बाद क्षेत्र में युवाओं का भविष्य अंधकार में चला गया, जिससे दुखी कई युवा लोग नशों की बुरी लत में चले गए। सरकार नशों के खिलाफ सख्त कानून बनाकर और युवाओं के लिए रोजगार के साधन बढ़ाकर इन्हें नशों से बचाने का काम करे।